नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी के बाद आजसू ने भी पहली लिस्ट जारी कर दी है। पहली सूची में 10 सीटों में 8 पर कैंडिडेट की घोषणा की गई है। मनोहरपुर और डुमरी सीट अभी होल्ड पर है। पार्टी सुप्रीमो सुदेश महतो खुद सिल्ली से चुनाव लड़ेंगे। पार्टी ने 3 विधायकों को रिपीट किया है, वहीं 2 महिलाओं को भी मौका मिला है। होल्ड पर रखी गई डुमरी सीट से यशोदा देवी के नाम की चर्चा है। इधर बीजेपी की पहली लिस्ट जारी होने के बाद पार्टी में बगावत बढ़ गई है। अर्जुन मुंडा की पत्नी मीरा मुंडा को टिकट देने के विरोध में मेनका सरदार पहले ही पार्टी छोड़ चुकी हैं। अब रविवार को भाजपा नेता गणेश महली और मलखान सिंह ने भी पार्टी छोड़ दी। भाजपा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष लुइस मरांडी ने बरहेट सीट से चुनाव लड़ने के ऑफर को ठुकरा कर स्पष्ट किया कि वह भाजपा में नहीं रहेंगी। सूत्रों के अनुसार वह जल्द झामुमो में शामिल होगी। वे जामा विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगी। हुसैनाबाद के भाजपा नेता विनोद सिंह और प्रदेश भाजपा कार्य समिति सदस्य संदीप वर्मा ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की है। संदीप वर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि रांची से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। ईचागढ़ सीट आजसू के खाते में जाने के बाद से हाल ही में भाजपा में शामिल हुए मलखान सिंह ने भी इस्तीफा दे दिया। मलखान सिंह ने कहा कि वे 24 अक्टूबर को नामांकन करेंगे। गणेश महली सरायकेला में चंपई सोरेन के खिलाफ भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ते रहे हैं। मधुपुर के पूर्व विधायक राज पलिवार और पूर्व मंत्री बाटुल झा भी पार्टी के रवैये पर नाराज हैं। राज पलिवार ने सोशल मीडिया में लिखा कि मधुपुर में उस भाजपा कार्यकर्ता को टिकट देना चाहिए था जिसने सालों से बिना स्वार्थ खून पसीने से पार्टी को सींचा है। यह बेहद दुखद है कि समर्पित कार्यकर्ता की जगह एक धनवान व्यक्ति को चुना गया। भाजपा नेता शिवशंकर सिंह जमशेदपुर पूर्वी से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। शिवशंकर भाजपा से टिकट के दावेदार थे।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।